Hello good morning everyone. Last video में हम लोगों ने एक्सरसाइज 7.1 कंप्लीट कर लिया था। Uh, आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 7.2। तो 7.2 स्टार्ट करने से पहले उसमें क्या फार्मूला यूज़ होगा पहले मैं उसके बारे में आपको समझा देता हूँ, उसके बाद वो सेवन, अ, 7.2 को हम लोग सॉल्व करेंगे। जैसे 7.1 में केवल एक ही फार्मूला यूज़ हुआ था, डिस्टेंस फार्मूला यूज़ किए थे। I hope कि आपको वो फार्मूला याद होगा। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अगला। और नेक्स्ट क्या है हमारे पास, सेक्शन फार्मूला। ठीक है, सेक्शन फार्मूला, सेक्शन का मतलब क्या होता है, सेक्शन मीन्स क्या होता है, बांटना। ठीक है, क्या होता है, बांटना, काटना। ठीक है, दो, दो, तीन या चार पार्ट में उसको बांट देना, सेक्शन करना। ठीक है, तो देखिए अब करेंगे क्या। देखिए इससे पहले हम लोगों ने 7.1 में क्या पढ़ा था कि आपके पास दो पॉइंट दिए हुए थे, एक पॉइंट पी, पी था, एक पॉइंट क्यू था। पी और क्यू दो पॉइंट का कोऑर्डिनेट दिया हुआ था और दोनों के बीच का आपको क्या निकालना था, डिस्टेंस निकालना था बाय डिस्टेंस फार्मूला। ठीक है, निकाल लिए। तो अगर हम क्या करेंगे, अगर हमारे पास दो पॉइंट हैं, दो पॉइंट को अगर हम लोग मिला देते हैं तो क्या बनेगा, एक लाइन सेगमेंट बनेगा। अगर दोनों पॉइंट को हम ज्वाइन कर देते हैं तो क्या बनेगा, लाइन सेगमेंट बनेगा। ठीक है, तो अब क्या है कि इस लाइन सेगमेंट पे बोला जाएगा आपसे कि एक पॉइंट आपको लेना है, कोई सा भी पॉइंट ले सकते हैं आप। एक पॉइंट आपको यहाँ पर लेना है और पॉइंट ऐसा लेना है कि इस लाइन सेगमेंट को एक रेशो में डिवाइड कर दें। किस में डिवाइड करें, गिवन रेशो में डिवाइड कर दें। वो रेशो क्या होगा आपका, एम वन और एम टू होगा। ठीक है, तो देखिए इसके लिए क्या होगा, देखिए इसके लिए एक फार्मूला आपको याद करना चाहिए। तो ये फार्मूला ये है कि मान लीजिए कि आपके पास दो पॉइंट ये हैं, एक पॉइंट पी है, एक पॉइंट क्यू है, इसको मिला दिए तो लाइन सेगमेंट बना। इसके बीच में या कहीं पे भी एक पॉइंट आपको लेना है ए और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालना है। और ये पॉइंट कुछ ऐसा है कि इस लाइन सेगमेंट को M one is to M two के रेशियो में डिवाइड कर दे रहा है। ठीक है, एम वन और एम टू का वैल्यू गिवन रहेगा आपके पास। ठीक है, तो चलिए इसके लिए क्या फॉर्मूला है देखिए ध्यान से। तो ये फर्स्ट पॉइंट है पी और ये है क्यू। पी का कोऑर्डिनेट है x one y one, Q का कोऑर्डिनेट है एक्स टू वाई टू, और यहाँ पे जो पॉइंट होगा ए उसका कोऑर्डिनेट आप ले लीजिए एक्स वाई। ठीक है, और कितने रेशियो में बांटा जा रहा है, M one is to M two के रेशियो में बांटा जा रहा है। तो उसके लिए कोऑर्डिनेट का फॉर्मूला होगा M one X two plus M two X one divided by M one plus M two. ये एक्स के लिए हो गया, फिर यहाँ पे कॉमन लगाएंगे, उसके बाद वाई के लिए M one Y two plus M two Y one divided by M one plus M two. बहुत ही ईजी फार्मूला है। देखिए यहाँ वन के साथ टू लेना है, यहाँ पे टू के साथ वन लेना है, और नीचे M one plus M two. ये एक्स के लिए था और ये वाला पार्ट किसके लिए था, वाई के लिए। यहाँ पे वन टू, उसके बाद टू वन। ठीक है, तो इस तरीके से इस फार्मूला के थ्रू आप, अ, एक्सरसाइज 7.2 को सॉल्व करेंगे। ठीक है, और अगर ऐसा ही अगर रेशियो में मान लीजिए आपके पास आ जाता है वन इस टू वन का ratio, one is to one का रेशियो मतलब ई आधा आधा बांटा गया, क्या किया गया उसको बाइसेक्ट किया गया। अगर रेशियो आपके पास वन इस टू वन है, इसका मतलब क्या है, वो बाइसेक्ट किया जा रहा है। बाइसेक्ट मतलब दो इक्वल पार्ट में बांटा जा रहा है, तब हम उसको क्या बोलते हैं, मिड पॉइंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मिड पॉइंट। जैसे यहाँ पे है पी, यहाँ पे है क्यू और ये बीच में पॉइंट आ जाएगा ए, तो ए क्या कहलाएगा, मिड पॉइंट कहलाएगा। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है जहाँ पे मिड पॉइंट हो, तो मिड पॉइंट के लिए फॉर्मूला और आसान है आपके लिए। करना क्या है, सिंपली देखिए ये है एक्स वन वाई वन और ये है एक्स टू वाई टू, तो मिड पॉइंट क्या होगा, देखिए X one plus X two divided by two और यहाँ Y one plus Y two divided by two. Directly क्या करना है, दोनों वाले एक्स पार्ट को ऐड करके टू से डिवाइड करना है और दोनों वाले वाई पार्ट को ऐड करके टू से डिवाइड करना है, तब जा करके आपको ये मिलेगा मिड पॉइंट। ठीक है, अगर आपको किसी का भी मिड पॉइंट निकालना है तो दोनों के एक्स वाले पार्ट को ऐड करके टू से डिवाइड करिए और वाई वाले पार्ट को ऐड करके टू से डिवाइड करिए, तब आपको क्या मिल जाएगा, मिड पॉइंट मिल जाएगा। ठीक है, तो ये था कुछ बेसिक था एक्सरसाइज 7.2 स्टार्ट करने से पहले। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। देखिए पहला क्वेश्चन बुक में देखते जाइए, क्वेश्चन क्या है, find the coordinate of the point which divide the join of. देखिए यहाँ पे क्या बोला है, जॉइन ऑफ, तो जॉइन ऑफ बोले तो उस वाले पॉइंट को आप क्या करिए, ए ले लीजिए और बी लीजिए। ठीक है, वहाँ पे मैंने अभी जब फार्मूला बता रहा था वहाँ पे पी और क्यू लिया था, यहाँ पे ए बी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो फर्स्ट मैंने ले लिया ए माइनस वन सेवन और बी ले लिया फोर माइनस थ्री। ठीक है, और रेशियो कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, टू इस टू थ्री, मतलब आपके पास एम वन और एम टू दोनों का वैल्यू दिया है। तो आपको क्या करना है, इस लाइन सेगमेंट के बीच में या कहीं पे भी क्या है, एक पॉइंट है पी, इस पॉइंट का आपको कोऑर्डिनेट फाइंड करना है। ये आपको गिवन है, ये भी गिवन है और रेशियो भी गिवन है। तो कैसे करेंगे, तो याद करिए जो फॉर्मूला मैंने बताया था कोऑर्डिनेट निकालने का, M one X two plus M two X one divided by M one plus M two. Same चीज़ वाई के लिए करिए, M one Y two plus M two Y one divided by M one plus M two. ठीक है, और देखिए ये वाला कोऑर्डिनेट होगा आपका एक्स वन वाई वन, इसके नीचे लिख लीजिएगा ताकि सॉल्व करने में आपको आसानी हो। और ये वाला कोऑर्डिनेट होगा आपका एक्स टू वाई टू, इसको अभी नीचे आप लिख लीजिएगा। रेशियो दिया है M one is to M two, two is to three, M one का वैल्यू टू और एम टू का वैल्यू थ्री। सारे वैल्यू आपको पता है, इन सारे वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दीजिए और सॉल्व करिए। बस प्लस माइनस का ध्यान दीजिएगा और गलती मत करिए, ऐसा नहीं कि एक्स टू के जहाँ पे वाई टू लिख दिए गलती से, ऐसा नहीं करना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे मैं वैल्यू पुट कर रहा हूँ। तो देखिए एम वन का वैल्यू है टू, एक्स टू का वैल्यू देखिए ध्यान से देखिएगा, एक्स टू का वैल्यू कितना दिया है फोर। तो लिखने में कोई गलती नहीं करेगा, बहुत बार गलतियाँ होती हैं, इसलिए आप पेंसिल से या पेन से उसको टिक करते हुए करती लिखिएगा ताकि गलती ना हो। उसके बाद M two X one, X one कितना है माइनस वन, नीचे हो जाएगा M one plus M two, two plus three. Same चीज़ वाई वाई के लिए करेंगे, M one Y two plus M two Y one divided by M one plus M two, ठीक है। अब आपको इसको सिंपली सॉल्व कर देना है, कितना हो जाएगा टू फोर जा eight, eight minus three by six sorry five, और यहाँ हो जाएगा minus six plus twenty one divided by five. Solve करिए, सॉल्व करने पे आपको क्या मिला वन थ्री, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका आंसर पी एक्स वाई। तो कोऑर्डिनेट क्या होगा उसका वन थ्री, ये होगा आपका आंसर, ठीक है। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, बस आपको फार्मूला पता होना चाहिए, अगर फार्मूला पता है तो सॉल्व कर लेंगे बहुत ही आसानी से, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, find the coordinate of the points of trisection, ठीक है। तो ट्राई सेक्शन, बाई सेक्शन तो आप लोग सभी को जानते होंगे, दो इक्वल पार्ट में बांटना। तो ट्राई सेक्शन का मतलब होता है थ्री इक्वल पार्ट्स में बांटना। अगर हमारे पास एक लाइन सेगमेंट है तो इसको तीन इक्वल पार्ट में बांटना क्या कहलाता है, ट्राई सेक्शन कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पॉइंट्स दिए हुए हैं आपके पास, दो पॉइंट दिए हैं, एक पॉइंट है फोर माइनस वन, दूसरा है माइनस टू माइनस थ्री। तो इसको हम लोग ले लेंगे X one Y one, second वाले पॉइंट पॉइंट को ले लेंगे हम लोग एक्स टू वाई टू। अब इसको ट्राई सेक्शन वाला सॉल्व करना है, तो tri section means three equal part में होने चाहिए। तो ये हो जाएगा, एक हो जाएगा पी और एक हो जाएगा क्यू। अब देखिए तीन पार्ट में बना ना, ए से पी फर्स्ट पार्ट, पी से क्यू सेकंड पार्ट और क्यू से बी, ये हो गया थर्ड पार्ट। तीन पार्ट होने चाहिए। अब रेशियो तो यहाँ पे दिया नहीं है, अगर आप देखेंगे कि क्वेश्चन में रेशियो तो गिवन है नहीं, तो बिना रेशियो का हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बस आपको थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना है। अब ध्यान से देखिएगा तो ये कितने पार्ट में बांटा गया है, टोटल थ्री पार्ट्स में बांटा गया है। तो ये वाला पार्ट ए से लेकर पी तक का पार्ट क्या है, ये वन है, और पी से लेकर पूरा बी तक का पार्ट क्या है, टू है। तो पॉइंट पी के लिए अभी मैं स्पेशली अभी थोड़ा देर के लिए भूल जाइए कि यहाँ पे क्यू है, भूल जाइए, अभी याद रखिए केवल पी। तो पॉइंट पी के लिए रेशियो हो जाएगा यहाँ पे वन और यहाँ पे हो जाएगा टू, तो M one is to M two हो जाएगा वन इस टू टू, ठीक है। आप ध्यान से देख सकते हैं तीन इक्वल पार्ट में बटा है, जिसमें से ए पी क्या है, एक पार्ट है, और पी से लेकर आगे का टोटल कितने पार्ट है, दो पार्ट है। तो रेशियो कितना होगा, वन इस टू टू होगा। अभी मैं केवल पॉइंट पी के लिए बता रहा हूँ, पॉइंट पी के लिए सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट जाएंगे पॉइंट क्यू के लिए, ठीक है। तो अभी हम लोग किस पे हैं, पॉइंट पी पे हैं। तो पॉइंट पी के लिए रेशियो होगा एम वन का वैल्यू वन और एम टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, टू होगा।
तो रेशियो मिल गया, पॉइंट भी है आपके पास, देखिए ये पॉइंट भी है, रेशियो भी है, बस सिंपल सा फॉर्मूला है। फॉर्मूला में पुट कर दीजिए M one X two plus M two X one by M one plus M two, M one Y two plus M two Y one divided by M one plus M two. सारे वैल्यू को पुट करिए, पुट करने के बाद सॉल्व कर दीजिए, आपको पी का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। तो पी का कोऑर्डिनेट कितना मिला, two minus five by three. तो यहाँ पे आप लिख दीजिएगा पी के बगल में two minus five by three, ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, तो ये हो गया पॉइंट पी के लिए। अब हम लोग आते हैं पॉइंट क्यू के लिए। तो पॉइंट क्यू के लिए रेशियो चेंज हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अगर चेंज नहीं करेंगे तो फिर वो तो आंसर सेम आएगा ना। तो पॉइंट क्यू तो थोड़ा अलग जगह पे है, तो क्यू के लिए रेशियो चेंज हो जाएगा। तो जब हम क्यू को सॉल्व करेंगे तो उस टाइम आप पी वाले पॉइंट को भूल जाइए कि यहाँ पे कुछ पॉइंट था। तो ये टोटल थ्री पार्ट में बटा हुआ था, ये वाला पार्ट कितना है, वन है, तो बाकी कितना बचा, टू। तो ये एम वन के जगह पे हो जाएगा टू और एम टू के जगह पे हो जाएगा वन। केवल रेशियो को आपको इंटरचेंज करना है। तो वन इस टू टू था, तो यहाँ पे लेना आपको टू इस टू वन, बस सेम चीज़ X one Y one X two Y two वही है, बस रेशियो चेंज हुआ। रेशियो चेंज करके आपको यहाँ पे क्या करना है, इस फार्मूला में अप्लाई करना है और आपको खुद से पूरा सॉल्व करना है। ठीक है, तो I hope कि आप पूरा सॉल्व कर लेंगे और बहुत ईजी भी है। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, हम्म, तो आज के लिए केवल इतना ही करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए गुड बाय।